तो हलो एबिवान, मूबी तरका में आपका स्वागत है तो आज मैं जिसकी हिंदी डविंग लेकर आया हूँ, उनका नाम है प्रसाद भारवे अगर आपको मालूम नहीं की प्रसाद भारवे कौन है तो आपने शाद बच्पन में या फिर होलिवड की के मूबीज में उनकी आवास जरूर सुनाओगा तो आज मैं उन्हीं का कुछ बरिया डायलोग्स लेकर आया हूँ, तो वीडियो को अन तक जरूर देखाए तुम लोग मेरी तरह धमाकेदार पोज नहीं कर रहे हो क्या क्या यार, never underestimate the power of a धमाकेदार entry कहीं मास्टर्स तो धमाकेदार entry से ही दुश्मनों के होश उड़ा देते हैं शी है मैं आफिस जा रहा हो काके मतलब मुझे लगता है कि अब मैं ठीक हूँ, मतलब मेरा दिल दखज़ करने लगा, जिएरा ड़ने ड़न में लगा, मतलब मेरे हाथ का आप रहे, लेकिन इससे क्या फरपड़ता है मैं ठीक हूँ फिर मेरे दिल ने कहा, इस जब दे की तरह पंदरा अप्रेल 1912 को टाइटनिक डूब गए थी और अब हमारी कंपरी भी डूबने वाली है, ओ कब बत सच की सुई, मैं तुम दुरों को टेंशन से बचा रहा था, यकिन मानो, मैं अच्छा बास बनने की कोशिश कर रहा था, हमारी लग चुकी है, वर्मा हमारा लास चांस है, वरना हम सब खलास सभी असली जेयन्स के तरह, कैकरोट भी लड़ते लड़ते मरना पसंद करेगा, वो कभी भी सेंजुवीन का सहरा लेकर जीतना नहीं चाहेगा, कैकरोट ने भी पिलकुल हमारी ही तरह, हाईपरबॉलिक टाइम चेंबर में चेनिंग ही है, देखते हैं वो क्या कर सकता है अहा, आज तो बहुत अच्छा लग रहा है, लगता है अब मैं पूरी तरह ठीक हो गया हूँ, अहा ब accept, ये प्लीज मुझे ये बताईए, आपने हमें पूर्मेन ये बनाए? आपने हमें पूर्मेन इसके बनाया, क्योंकि कुछ बुरे लोग इस धर्टी पर दाज करना चाते थे वैसे आपको अपनी ताकतों का पता कैसे चला क्योंकि नानी कहती है कि हमारे खून में ही जादू है कहीं इसलिए तो मेरी उगलियों में अजीब गुदगुदी नहीं हो वो वो ये गलत है मैंने जो कुछ भी कहा वो रेकॉर्ड पर तो नहीं गया है ना मैं मैं कोशिश कर रहा हूँ सिस्टम जैम है काम पर खांदो बिटा काम याभी कतम चुमेंगी हाँ थैंक्स डैड अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करके रहना तो मिलते हैं हमारे अगली वीडियो में गुदबाई